पहली बंदे भारता जो हाई राइस पेंटाग्राफ पे चलती है जी दोस्तो तो अब हम लोग आ चुके अपने कोच के अंदर हाला कि शताब भी न्यू डेली से चलती है वो साड़े चार गंटे लेती है दाल बगरा दोस्तो खराब हो चुकी थी गर्मी के कारण इसलिए हमें सर्व नहीं की गई गूड इवनिंग एवरिवन कैसे हैं आप सभी लोग आई होब कि आप सभी लोग एकदम बढ़िया होंगे दोस्तो एक बार फिर से मैं आप सबका करता हूँ वेलकम एक और नए ब्लॉग में तो मैं इस ताइम खड़ा हूँ टैली केंट की रेलवे स्टेशन पे और आज का ब्लॉग होगा दोस्तो एक ट्रेंज जनी है यह सारी इंफर्मेशन में आपको इस व्लॉग में दोंगा से लास्ट टाइम हमने सफर किया था देहरादूं दिल्ली बंदे भारत बगर आप मैंने रख दिया है और मैं आ चुपा हूँ बाहर अभी लगबक 15 मिनट है ट्रेंज चलने में दोस्तों कुछ जरूरी इंफर्मेशन आपके साथ शेर कर दो इस ट्रेंज के बारे में आज हम दोस्तों जिस ट्रेंज में ट्रैवल कर रहे हैं इसका ट्रें नंबर गुडगाओं उसके बाद अलवर उसके बाद होगी हमारी डेस्टिनेशन जैपूर और उसके बाद इसकी लास्ट टॉपे डेस्टिनेशन होगी अजमेर वैसे दोस्तों अगर इस ट्रेंज की टाइमिंग की बात की जाए तो ये शाम को 6 बच के 40 मिनट पे डेली केंट से निकलती है और रात को लगबग 12 बजे आपको अजमेर पहुंचा देती है सुबह दोस्तों ये अजमेर से निकलती है लगबग 6 बच के 20 मिनट पे और 11 के आराउंड आपको डेली केंट उतार देती है दोस्तों ये पहली वंदे बारत है जो की हाई-डाइस की फ्राम डेली केंट टू जापूर तक सो दोस्तों फाइनली डॉर्ट अफ बंद हो चुके हैं और ट्रेन हमारी डेपार्चर के लिए तयार है डेली केंट रेलवे श्टेशन के टाइम हो गया 6 बच के 20 मिनट चलिए आपको डेपार्चर दिखाते है डेली केंट रेलवे होगी और डिस्टंस हाज हम कवर करने वाले हैं लगबग 300 किलो मिटर का अब भी बंदे भारत में ट्रेवल कर रहे हैं तो प्लीज डिपार्चर होने से पांच मिनट पहले ही अंदर आ जाएं क्योंकि अगर बंद हो गए तो आप बाहर ही रह जाएंगे दिक्कत हो जाएगी तो आप पहले ही अंदर आजे अपनी सेफटी के लिए फिलाल आप डिपार्चर चक किजिए डेलिगेंट से हां जी तो दोस्तो ट्रेन अब हमारी निकल चुकी है डेली केंट से रफ्तार पकड़ लिए ड्रेन ने और चलिए कोच में अंदर जाने से पहले थोड़े से आपके साथ फीचर शेयर कर ली जाएं स्टेट के बारे में तरवाजे के दोनों तरफ दोस्तों CCTV कैमरास लगे ह के लिए हमारा कोच है वैसे C5 यह है इदर C4 दो तरह के आपको टॉलेट्स मिल जाते हैं दोस्तों एक वेस्टन और एक इंडियन आपकी मर्जी आप दोंसा मर्जी आप्ट कर सकते हैं इनके डोर्स की बात की जाए तो दोस्तों ऑटोमेटिक है जब भी डिपार्ट होने ल दोस्तों इधर साइट मेंटरी यही से हमें फूड वगरा सब्सक्राइब देखेंगे इवनिंग स्नैक्स में हमें क्या मिलता है मैं आपको लिखा दूंगा दोस्तों फर्स्टेट की भी ऑप्शन है अगर आपको कोई भी मेडिकल अमर्जंसी है तो आप इनसे करने के लिए चलिए अब चलते हैं अपने कोच के अंदर हांजी दोस्तों अभी अभी हमने स्किप किया पालम और आगे ही चलके थोड़ा सा आ गया है इंद्रा गंधी इंटरनेशनल एरपोर्ट आपको मैं जूम करके दिखाता हूं थोड़ा क्योंकि बहुत जल्दी आने वाला गुर्गाओं हमारा पहला होल्ट लेकिन उससे पहले इंद्रा गंधी एरपोर्ट के थोड़े से नतारे अन्जॉई कीजिए आप सो दोस्तों दिल्ली केंट से निकलने के बाद ट्रेन अब हमारी अपने पहले होल्ट पर पहुंचने वाली है जो की है गुडगाओं गुडगाओं दोस्तों NCR का ही पार्ट है बड़ी बड़ी MNC का हब है यह कापी लोग दूर दूर से आते हैं यहां पर काम करने के लिए कुछ लोग फ्रस्टेट हो के कुछ सालों के बाद अपने घर जाते हैं और कुछ लोग यहां पर अपनी जिन्दगी बनाते हैं यह है गुडगाओं की कहानी वैसे दोस्तों मैं मजाग करा था वैसे क्वार्पेट क्यूर्पर्ट में अपको पता ही है मैं दोस्तों के मी जोड़ purity में की कहानी मैं और जो भी था दोस्तों बिलकुल मजा किया था तो मैंने कोई भी सी Turkish मत ले मैंने कुडगाओं नवीड़ा चलिए आप अब गुडगाओं का अराइवल देखिए, सिरफ दो मिनिट का हमारा यहाँ पे हॉल्ट होगा, यहाँ से भी काफी जैम पैक होगी हमारी यह ट्रेन और यह आप अराइवल चेक कर सकते हैं अब हम लोग पहाँ चुके हैं गुडगाओं, दो मिनिट का हॉल्ट है और अपना कोचाथ C5, शाम ढ़ने को आईए वैसे दोस्तों संसाट हो चुका है और हमारे साथ ट्रेवल कर रहे हैं अच पुनीद भाई, इनके चैनल का नाम है नोमेडिक पुनीद, जाके सस्क्राइब करते हैं यह भी अपनी ब्लॉगिंग करते हुए दर्वाजे के पास ही खड़े होते हैं क्योंकि दोर बंद होगे तो दिक्कत हो जाएगे क्योंकि दो मिनिट का हॉल्ट है और ओटोमेटिक डोर है इसके क्योंकि ओफिस वाले बंदे जो हैं वो सारे यहीं से बोर्ड करते हैं चाहे डबल डेकर हो शताबदी हो और अब बंदे भारत सीनों यहीं से जैंपक बगरा होती है वैसे स्टार्टिंग में इतना अच्छा इंस नहीं था लेकिन अब ट्रेन काफी भरी हुई चल रही है काफी सीटे पिछले दिनों में खाली चल रही थी लेकिन अब जैंपक होनी शुरू हो चुकी है सोला कोचित वाली है तो वेटिंग आनी इसकी भी शुरू हो चुकी है गुडगाओं से दोस्तों वैसे अब हम लोग डिपार्ट हो चुके हैं अब हम चलते हैं अपने कोच क कि अब हमारी गुडगाओं से निकल चुकी है रफ्तार पकड़ लिए ट्रेन ने इंटेर बगारा मैं आपको थोड़ी दिर में देखाता हूं लेकिन सबसे बहले हमें इवनिंग स्नैक जो है वो सब हो चुका है और पानी की बॉटल भी हमें मिली है वो हमने नीचे रखी ह इवनिंग स्नैक में दोस्तों एक है यहाँ पर कचोड़ी यह है दोस्तों एपल जूस एक हमें मिली है instant mix चाए एक मिला पीनट का पैकेट और साथ में एक है कैचप का पौच कचड़ी के साथ कहने के लिए और टिशू बगर रहा है तो यह सब था इवनिंग स्नैक में चलि के और तेज हो जाएगी और आने वाले टाइम में इसकी स्पीड और बड़ेगी जब ट्रैक्स पो अप्ग्रेट कर दिया जाएगा चलिए इवनिंग स्नैक्स को एंजॉय करते हैं और बाकी की बाते आगे चल के गंटिन्यू करते हैं दोस्तों अभी इवनिंग स्नैक्स हम ट दोस्तों देखते ही देखते अभ हम स्किप करें हैं हें रवाडी की दोस्तों बैसे रयवडी कापी जादा फेमस हैं विसके यहां पे हौट वगर्या नहीं हैं हमारा यहां से हमी आथ लाइन डिवर्ट होड़े से काफी ला ने में हांने की फिवानी के लिए और इंमस के इंटीरियर वैसे काफी बार मैंने दिखाया हुआ है सेम यहां कुछ जादा चेंज नहीं है फूटरेस्ट है दोस्तों नीचे ठीक ठक सा नीचे दिवा है बॉटर बॉटल होल्डर यह है दोस्तों मैक्जिन कवर यहां पर अपनी अकबार और मैक्जिन रख सकते हैं यह है द दोस्तों एक स्क्रीन वगरा भी दी हुए है जिसमें कितना डिस्टंस हम कवर कर लिया है कौन सा स्टेशन आने वाला सारा कुछ आपको डिस्प्ले में शो होता है सीसी टीवी कैमरा जंदर और पुछ टू टॉक का सिस्टम भी अंदर लगा हुआ है सीट लेयाओट की बार सीट करें तो दोस्तों थी भाइटव का सीट लेएफ है तीन इदर दो इदर एक्सेक्जीट में दोस्तो तु तूब आईटव में अप 180 डिग्री पर रोटेट कर सकते है सीट इसमें नहीं कर सकते है इसमें बस आप पुछ पेक थोड़ा सा रिक्लाइब कर सकते हैं बटन को बताऊंगा हाँ जी दोस्तों तो लगबग 20 मिनट की देरी से हमारी ट्रेन पहुंच चुकी है अलवर जंक्शन अलवर का स्टेशन कोड है दोस्तों एडबली ओर से दोस्तों अलवर फेमस है अपने मिल्क केक के लिए और अलवर को जंक्शन इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहां से एक लाइन मत्हुरा के लिए भी निकल जाती है तिरफ दोस्तों दो मिनट का हॉल्ट है यहां पर और 20 मिनट हमारी ट्रेन आल्रेडी डिलेड आई है रेवाडी से चलने के बाद कापी ट्रेन हमारी स्लो हो गई थी तो इसलिए चलते हैं कोच के अंदर क्योंकि अलवर से डिपार्ट होने के लिए चलिए अब चलते हैं कोच के अंदर यहां पर डिनर बगरा की भी तैयारी हो रही है देखते हैं क्या मिलता डिनर में सो दोस्तों दो मिनट हॉल्ट लेने के बाद ट्रेन हमारी पाइनली डिपार्ट हो चुकी है अलवर जंक्शन से यह अब डिपार्चक देख सकते हैं अगला स्टॉप होगा दोस्तों इसका जैपूर और वहीं पर हम उतर जाएंगे वैसे यह ट्रेन जाएगी अजमेर तक लेकिन दोस्तों हम ट्रेवल कर रहे हैं जैपूर तक और छूटते ही दोस्तों ट्रेन ने काफी स्पीड पकड़ लि नहीं है वो है तीन घंटे 25 मिनट की जैपूर तक फेयर्स की दोस्तों बात करें तो जो एसी चेयर कार में हमने पे किया है वो है लगबग 1100 पर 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 संट डैली से जैपूर तक अगर दोस्तों आप एक्जिक्यूटिव में सफर करते हैं तो आपको फेयर पड़ेगा लेकिन उसमें सिर्फ आपको ब्रेकपस हर्फ किया जाता है कुछ भी लंच पगरा नहीं दिया जाता है तो ओनेस्ली बताओं तो फेयर मुझे भी थोड़ा सा जादा लगा डैली से जैपूर तक के लिए 1100 रुपे अगर आप दोस्तों शताबदी में सफर करते हैं तो वह टाइम सेव करने के लिए यह दिखाने के लिए यह पास्टेस ट्रेन है लेकिन यह पास्टेस नहीं है तो दोस्तों यह थी कुछ टिकट पेर्स की कहानी बंदे भारत की अब दोस्तों हमें डिनर बगएरा सब होगा देखते हैं डिनर में क्या क्या हमें मिलेगा सारा कुछ मैं आपको बताऊंगा दिखाऊंगा और एंड में रिव्यू भी करेंगे फूर का और इस ट्रेन का भी रिव्यू करेंगे जब हम जैपूर पहुंच जाएंगे वेच में देखएंगे राहें हमें मिली हैंछी को ठाल बहरेंगे ऊछी शाणे तो ये मिला है हमें वेच खाने में दहीं भी मिली है नॉन वेच में दोस्तों पनीर की जगा सिर्फ चिकन है बाकि सब ताम जाम सेम है तो ऐसा कुछ टिनर वेच और नॉन वेच हमने दोनों अलग अप्चन कराई थी आपको दिखाने के लिए हाँ लेकिन एक सेट बैक है दो किसी को भी नहीं मिली मैंने जब पूछा कि अपने दो सबजी यह क्यों नहीं दी तो उन्होंने मुझे चुपचा बताया कि दाल खराब हो चुकी है गर्मी की वज़े से इसलिए अच्छी बात है कराब हो चुकी है सब नहीं करें लेकिन ये हमारे लिए तो सेट पैक है न पनीर की सभजी दोस्तों एक नंबर है डाल नहीं मिली थोड़ा सा दुखा लेकिन पनीर की सब्जी बहुत बाता हमाला है थो डिनर पगड़ा अब हमारा हो चुका है और दिनर के बाद मिली है हमें यह जो वनीला ऐसक्रिम पहले डिनर का रिव्यू दे दू आपको तो दोस्तों सबजी काफी ज़्यादा बढ़िया थी पनीर की नो डाउट टेस्ट बहुत कमाल का था यार बहुत फ्रेश थी चावल भी काफी अच्छे थे रोटी काफी गरम थी ये बात है एक बात का मलाल है बस की डाल हमें नहीं मिल पाई क्योंकि डाल मैंने आपको जैसे बताया कि खराब हो जोगी थी कुछ-कुछ कोच इसमें मिली है कुछ-कुछ में नहीं मिली है किसको बलेम करें किसको नहीं इस बात का मलाल ज़रूर है कि हमने 1100 रुपे पे किया तो इन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए रेलवे बलो को हम दोस्तों उनको ज़्यादा ब्लेम भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये एक नैचरल चीज़ है खराब हो गई तो अब हम ज़्यादा नहीं बोल सकते हैं बट हाँ टेस्ट कापी अच्छा था मुझे लगता कि डाल भी बड़े ही होगी बट हमारी किस्मत में नहीं थी चलो वह बहुत अलग गया अब हम दोस्तों आइस्क्रीम टेस्ट करते हैं अभी 35-45 मिर्ट में हम पहुंच जाएंगे जैपूर दोस्तों तो आइस्क्रीम मगरा भी खा लिया हमने और स्पीड देखिए आप ट्रेन की 1.8, 1.5, 1.10 ऐसी चल रही है 110, 111 से ज़ादा नहीं जा रही है मैक्स स्पीड जो इसको दी हुई है इस रूट पे वो है 1.10 की इससे ज़ादा नहीं चलेगी हलाकि बाकी बंदेबार 130 पे चलती है जो बोपाल वाली है वो पागरा तक 160 पे चलती है लेकिन इसकी मैक्स स्पीड 110 रही है बाहर दोस्तों अंधेरा है जैबूर आने वाला है पाइनल रिव्यू में आपको दूँगा उतर के अब हम लोग पहुन चुके हैं अपनी फाइनल डेस्टिनेशन जैपूर लगबख 5-7 मिनट डिलेड हो गई यहां आते आते वैसे अलवर तक 20 मिनट डिलेड थी लेकिन थोड़ा सा कवर कर लिया था जैपूर के आउटर पे थोड़ी सी रुख गई थी इसलिए 5-4 मिनट फिर से डिलेड हो गई अब दोस्तों बात करते हैं इस जर्नी की जर्नी काफी बढ़िया थी पता ही नहीं लगा वैसे 3 गंटे 25 मिनट कहा निकल गए साफ सुत्री ट्रेन थी सर्विसिस काफी ज़ादा बढ़िया थी एक चीज़ जो मुझे खटकी वो मैंने आपको बता दिया कि खाने में वो दाल मिली नहीं हमें चलो वो चीज़ खटकी दूसरा जो फेर है इसका आई थिंग थोड़ा सा ज़ादा है अकॉर्डिंग टू अधर ट्रेन्स हाँ ठीक है इसमें सर्विसिस आपको काफी ज़ादा बढ़िया मिलती है लेकिन फिर भी डैली से जैपूर 1100 रुपे आपको पे करना पड़े तो मुझे लगता थोड़ा सा ज़ादा as according to डवल डेकर और शताब दी तो दोस्तो ये थी डैली अजमेर बंदे भारत की जर्नी जैपूर तक आपको ये जर्नी कैसी लगे मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना जो भी यूथफुल इंफॉर्मेशन थी मैंने आपको दे दी फिर भी अगर आपको को और इंफॉर्मेशन चाहिए होगी तो मुझे कमेंट बॉक् पटाबट होटल लेते है क्योंकि मौसम काफी खराब लग रहा जैपूर में जोग सब आपको मिलते रहेंगे कल सुबह भी हमने एक ट्रेंज जर्नी करनी है और दोस्तों परसो भी हमने एक तेजस की ट्रेंज जर्नी करनी है तो बैक टू बैक ब्लॉक्स आने वाले हैं सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना चलिए अब हम चलते हैं होटल डूनते हैं यह ब्लॉक को यहीं पर एंड करते हैं बहुत जल्दी मिलूगा एक और नहीं ब्लॉक में थैंक यू सो मच गाइस पूर वाचिंग डिस ब्लॉक एंड स्टे सेफ